नमस्कार, जय हिंद। Batra Defence Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं विवेक मिश्र आप सभी nda, आप सभी agniveer साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमेशा की भांति जो हम लोग 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं, उसी क्रम में, उसी कड़ी में आज आपके सामने फिर से 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मैं उपस्थित हूं। आज भी हम लोग 20 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए इस क्रम को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के लिए आपका पहला सवाल क्या है। सवाल आपसे पूछा गया है, खजुराहो के स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? महाराष्ट्र में है, बिहार में है, मध्य प्रदेश में है या फिर गुजरात में है? खजुराहो के मंदिरों का नाम आपने सुना होगा, वही आपसे पूछा जा रहा है कि जो खजुराहो का मंदिर है वो कहां पर स्थित है, यानी कि आपको स्टेट का नाम बताना है। महाराष्ट्र है, बिहार है, मध्य प्रदेश है या फिर गुजरात है। तो इससे पहले भी ये सवाल आपके लिए मैंने बनाया हुआ था और वहां पर आपने आंसर दिया था कि ये कहां पर है, तो ये है मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश का एक जिला है उसको हम लोग कहते हैं छतरपुर। तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित है क्या? तो यहाँ पर है खजुराहो का मंदिर। और आप एक चीज और जानते हैं कि जो खजुराहो का मंदिर है इसको किसने बनाया था? तो चंदेलों ने बनाया था। खजुराहो के मंदिर को किसने बनाया था? तो जो खजुराहो का मंदिर है उसको बनाया था चंदेल शासकों ने, चंदेल शासकों ने, यानी कि चंदेल वंश के लोगों ने। अब इसके बाद में अगर देखेंगे तो जो छतरपुर जिले में यहाँ का मंदिर है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आपका खजुराहो का मंदिर। और यहीं पर है कंदरिया महादेव का मंदिर, कंदरिया महादेव का मंदिर, कंदरिया महादेव का जो मंदिर है तो यहाँ पर यह भी काफी प्रसिद्ध है। आपसे ये पूछ लिया जाता है कि कंदरिया महादेव का मंदिर कहाँ पर है, और एक मंदिर यहीं पर और है, एक मंदिर यहीं पर और है, तो वो है चतुर्भुज मंदिर, चतुर्भुज मंदिर। अब इसके अलावा एक पॉइंट आप और याद रख सकते हैं, और वो पॉइंट होगा कि जो चंदेल वंश है इसका संस्थापक किसको कहा जाता है? तो इसका संस्थापक जो है वो है नुन्नक, उसका नाम था चंदेल वंश का जो संस्थापक है उसका नाम है नुन्नक। और इसके अलावा आपसे यहाँ पर और क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, तो खजुराहो जो थी वो चंदेलों की राजधानी थी। चंदेलों की राजधानी क्या थी? तो यहाँ की राजना राजधानी क्या थी? खजुराहो। और यहीं पर बनाया गया है खजुराहो का मंदिर जो है वो कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में। जिला कौन सा है? छतरपुर जिला है। इसको बनवाया किसने था? तो चंदेल शासकों ने बनवाया था। और इसका संस्थापक कौन था? तो वो नुन्नक था। और इसके अलावा यहीं पर कंदरिया महादेव का मंदिर और चतुर्भुज मंदिर भी स्थित है। ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। परमर्दी परमर्दी देवल परमर्दी देवल यहाँ का एक राजा था और इसी के राज दरबार में आल्हा और ऊदल नाम सुने होंगे। आल्हा और ऊदल दो भाई यहाँ पर रहते थे। तो आल्हा और ऊदल क्या थे? दो सेनापति थे। कहाँ पर रहते थे? परमर्दी देवल के दरबार में। ये क्या थे? ये थे सेनापति। तो इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। ये सभी पॉइंट्स आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। यहां से प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। एक बार मैं फिर से आपको सारे पॉइंट्स को रिवाइज करवा दूं अगर, तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा कि आपसे सवाल पूछा गया था कि खजुराहो का मंदिर कहां पर है। तो खजुराहो का मंदिर आप जानते हैं कि यह मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश का जो जिला है वो है छतरपुर। यहाँ पर कंदरिया महादेव का मंदिर और चतुर्भुज मंदिर महत्वपूर्ण है। इसके जो शासक थे वो कौन थे? चंदेल थे। चंदेलों की राजधानी क्या थी? खजुराहो थी। और चंदेल वंश का संस्थापक नुन्नक था। परमर्दी देवल के शास राज दरबार में आल्हा और ऊदल नाम के दो सेनापति भी रहते थे। इस तरीके से जितने भी सवाल आपको यहां से पूछे जा सकते हैं उन सभी संभावित पॉइंट्स पर हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया। तो राइट आंसर मित्रों यहां पर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मध्य प्रदेश। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ। किस भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा हुई थी? 1947 के बाद, 1965 के बाद, 1971 के बाद या 1919 के बाद? यहां पर आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या था? राइट आंसर जो होगा वो होगा 1965, 1965 युद्ध के बाद के बाद हुआ था, के बाद ताशकंद समझौता, ताशकंद समझौता हुआ था कब? तो ये हुआ था 1965 युद्ध के बाद। और उस समय जो ताशकंद था ये था पूर्व सोवियत संघ का भाग, इसको माना जाता था। तो उस टाइम यह पूर्व सोवियत संघ का भाग हुआ करता था। एक पॉइंट आपको यहां से और ध्यान में रख सकते हैं। ताशकंद जो है वर्तमान में कहां पर है? तो ताशकंद जो है वह वर्तमान में कहां पर है? तो पूर्व में क्या था? पूर्व में यह पूर्व सोवियत संघ का भाग था, पूर्व सोवियत संघ का भाग था। वर्तमान में यह, वर्तमान में यह उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान में है। 1965 के युद्ध के बाद ताशकंद का समझौता हुआ था। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है 11 जनवरी 1966 को, 11 जनवरी 1966 को, 11 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु भी कहां पर हुई थी? तो ताशकंद में ही हुई थी, ताशकंद में ही इनकी मृत्यु भी हुई थी। और इसके अलावा ताशकंद समझौता जो है वह 10 जनवरी 1966 को हुआ था। यह कब हुआ था? तो ताशकंद समझौता जो था वह कब हुआ था? तो यह 10 जनवरी 1966 को हुआ था। यानी कि जिस शाम को ताशकंद समझौता हुआ था ठीक उसके अगले दिन ही लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु होती है। तो यहां से काकाराज जी जय हिंद। तो जो 1966 में 10 जनवरी 1966 को ताशकंद समझौता हुआ था और 11 जनवरी 1966 को ही लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु होती है, और वो भी रहस्यमयी परिस्थितियों में। तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि वजह इसके पीछे क्या रही होगी। फिलहाल आपको फैक्ट के रूप में सिर्फ इतना समझना है कि आपको सवाल पूछा गया है कि किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद की घोषणा हुई थी, और ये हुआ था उन्नीस के बाद। अब इसके बाद ताशकंद समझौता कब हुआ था, तो आप आंसर लगा लेंगे 10 जनवरी 1966 को। इसके बाद यहीं पर ताशकंद में ही 11 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु होती है। और ताशकंद जो है वह पूर्व में किसका हिस्सा था? पूर्व सोवियत संघ का, यानी कि पूर्व सोवियत रूस का यह हिस्सा था और वर्तमान में यह उज्बेकिस्तान में स्थित है। पूर्व सोवियत संघ कुछ ऐसे राज्यों का समूह था जिसको हम लोग वर्तमान में इससे बिखरने के बाद जो सबसे बड़ा एक देश बचा है उसी को हम लोग वर्तमान में रूस के नाम से जानते हैं। और इसके अलावा तकरीबन 14 कंट्रीज ऐसी थी जिन सभी को मिलाने के बाद क्या होता था, पूर्व सोवियत संघ यूएसएसआर कहा जाता था। और इसमें आप देखेंगे तो 1991-92 में पूर्व सोवियत संघ का विघटन हो गया था। और आपको एक बात और यहां पर बता दूं कि जो हमारे देश में संविधान में आर्टिकल 1 में लिखा गया है कि भारत राज्यों का संघ होगा, यानी कि यहां पर यूनियन शब्द का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन रसिया के संविधान में यूनियन शब्द नहीं बल्कि फेडरेशन का इस्तेमाल किया गया है। यूनियन का मतलब होता है कि संघ में राज्य जो शामिल होंगे वो किसी शर्तों पर नहीं आएंगे, किसी शर्त या समझौते का परिणाम इनका मिलना नहीं होगा और इसके साथ साथ में इनको अलग होने की भी अनुमति नहीं होगी। कहने का मतलब है कि जब कोई शर्त नहीं होगी जुड़ने का तो इनको हटने के लिए भी नहीं अधिकार दिया जाएगा। इसके अलावा अगर रशिया के फेडरेशन की बात करते हैं तो यहां पर क्या होता है कि राज्यों को संघ से अलग होने का पूरा अधिकार होता है, क्योंकि यह किसी न किसी संधि या समझौते के परिणाम स्वरूप वो शामिल होते हैं। इसके अलावा अगर बात कर लें तो यहाँ पर अलग होने का भी उनको पूरा अधिकार होता है, जबकि भारतीय राज्यों को संघ से अलग होने का कोई भी अधिकार नहीं होता है। तो इस तरीके से आप कुछ एडिशनल पॉइंट भी ऐड कर लेंगे। और सवाल अगर आपसे मान लीजिए कि पूछ लिया जाता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में किस बात का जिक्र किया गया है, तो आप बहुत आसानी से इसको बता सकते हैं कि वहां पर बताया गया है कि India that is Bharat shall be union of state not federation. यानी कि हिंदी में अगर देखेंगे तो इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ होगा, बट संघ के लिए यहां पर यूनियन शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, न कि फेडरेशन शब्द का।
तो इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान में रखिएगा। दोस्तों, एग्जाम आपका कोई भी हो, जरूरी नहीं है कि अगर आप AGNIVEER का एग्जाम देने जा रहे हैं तभी आपको ये सारे प्रश्न महत्वपूर्ण होंगे। इसके अलावा आप कोई भी अगर ग्रुप डी का एग्जाम देने जा रहे हैं या आप भारत में होने वाले ऐसे किसी भी एग्जाम की बात कर लें जहां पर आपको जीके और जीए पूछा जाता है, यानी कि General Ability या जनरल नॉलेज पूछा जाता है, तो उन सभी के लिए ये जो क्लास है वो काफी बेनिफिशियल होगी। और इसमें आप जुड़ करके जो विजयी भव Batra Defence Academy का यह प्रोग्राम है आप उसको भी सार्थक कर सकते हैं और अपनी सफलता भी सुनिश्चित कर सकते हैं। हम लोग बढ़ते हैं, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आप इसको नोट करिएगा और इसको तैयार करिएगा। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले सवाल की तरफ और सवाल जो आपको दिया गया है तीसरा, बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है? केवल भारत के साथ है, भारत और भूटान के साथ है, भारत और म्यांमार के साथ है या भारत और चीन के साथ है? यहां पर आप देखेंगे और इसका आइडिया आप तब लगा पाएंगे, इसका आइडिया आपको तभी हो पाएगा जब आप बहुत बेहतर तरीके से, बहुत बेहतर तरीके से जब आप भारत के मानचित्र को समझते होंगे तभी आप इस सवाल का आंसर दे सकते हैं। वेट करिए, मैं आपको बहुत क्लियर तरीके से इस बात को भी बताऊंगा। यहां पर जरा आप देखिए कि अगर हम लोग भारत के मानचित्र की बात करते हैं, भारत के अगर हम लोग मानचित्र की बात करते हैं तो यहां पर कुछ इस तरीके से होता है और इसके बाद क्या होता है कि यहां से ये वाला एरिया हो जाता है। हम लोग इस समय पूर्वोत्तर भारत का मानचित्र ये बना रहे हैं। अब पूर्वोत्तर भारत में अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह की लोकेशन होती है। थोड़ा सा आप इसको और ऊपर कर लेंगे चूंकि अरुणाचल प्रदेश का एरिया थोड़ा सा और ऊपर होता है इस तरीके से। अब यहां पर क्या हो गया मित्रों, ये हो गया आपका पूर्वोत्तर भारत। और यहां तक क्या होता है, ये वाला एरिया जो होता है ये म्यांमार का होता है। मानचित्र आप देखिएगा भारत का तो वहां से आपको आइडिया होगा। यहां पर क्या है, म्यांमार है और ये वाला एरिया पूरा का पूरा क्या है, ये भारत है। अब इसके बाद जब आप देखेंगे तो ये वाला एरिया किसका है, यही वाला एरिया है जो किसका है, तो ये बांग्लादेश का है। सवाल आपसे क्या पूछा गया था, सवाल आपसे यहां पर पूछा गया है कि बांग्लादेश की थलीय सीमा किसके साथ है। तो आपको यहां पर यही बात तो देखनी है कि ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया किसका है, ये है बांग्लादेश का। और बांग्लादेश के साथ साथ में आप जानते हैं कि ये यहां तक म्यांमार आता है और इसी तरीके से ये वाला एरिया पूरा क्या हो जाता है, ये बांग्लादेश का एरिया होता है।
और इसके बाद में आप जब देखेंगे तो यहाँ वाला एरिया क्या हो जाता है, यहीं पर आपकी बंगाल की खाड़ी होती है और बंगाल की खाड़ी में जब आप देखेंगे तो यहीं पर गंगा नदी आती है और गंगा नदी आकर के यहाँ पर माजुली द्वीप का भी निर्माण करती, सॉरी न्यू मूरे द्वीप का निर्माण करती है। माजुली द्वीप किसके द्वारा बनता है? तो माजुली द्वीप बनता है ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा और ये बनता है असम में। नदियों के द्वारा बनाया जाने वाला यह सबसे बड़ा द्वीप होता है। ये भी सवाल आपसे एक पूछा जाता है। तो न्यू मूरे द्वीप अगर आपसे पूछा जाए कि कहां पर है तो यहीं पर होता है न्यू मूरे द्वीप। यहां पर न्यू मूरे द्वीप होता है और यह विवादित क्षेत्र भी है। किसके किसके बीच में? तो भारत और बांग्लादेश के बीच में। तो यहां से आपको ये कंफर्म हो गया कि जो बांग्लादेश का पूरा एरिया है वह किसके किसके साथ सीमा बना रहा है, तो भारत के साथ तो बनाता ही बनाता है, प्लस म्यांमार के साथ भी बनाता है। तो भारत और म्यांमार के साथ यह बांग्लादेश सीमा बना लेता है। इसके अलावा अगर आप देखिए तो बांग्लादेश के साथ यहाँ पर कौन सा एरिया होता है, ये पश्चिम बंगाल होता है। फिर यहाँ पर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर असम का एरिया होता है, असम हो गया, फिर यहाँ पर मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया। तो यहाँ पर ये सारे स्टेट भी क्या होते हैं, इसके साथ साथ में ये सीमा बनाते हैं। और यहाँ पर आप देखें तो बांग्लादेश का जो निर्माण हुआ था, बांग्लादेश का निर्माण 16 दिसंबर 1971 को होता है और 16 दिसंबर को बांग्लादेश जो है वह अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। 16 दिसंबर 1971 को, 16 दिसंबर 1971 को यह स्वतंत्र हुआ और यह अपना स्वतंत्रता दिवस फिर कब मनाएगा? तो स्वतंत्रता दिवस यह मनाता है किस तारीख को? यह मनाता है 16 दिसंबर को। इसके साथ एक सवाल आपसे मैं और पूछना चाहूंगा कि नेपाल, नेपाल अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाता है? सवाल है आपके लिए कि नेपाल अपना स्वतंत्रता दिवस कब मनाता है? सवाल क्या है? नेपाल का, नेपाल का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? नेपाल का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है, ये सवाल आपसे है। अब आपको यहां पर आंसर देना है कि नेपाल का स्वतंत्रता दिवस कब मनाते हैं। जल्दी से कोई लोग कमेंट कर दीजिए कि नेपाल का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है। तो नेपाल का स्वतंत्रता दिवस जो है वो कभी नहीं मनाया जाता। कभी नहीं मनाए जाने का मतलब है कि नेपाल कभी भी नेपाल कभी भी किसी भी देश का गुलाम नहीं हुआ है। तो इस वजह से क्या होता है कि नेपाल में कोई भी स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया जाता। इसके अलावा बांग्लादेश में अगर आप देखेंगे तो बांग्लादेश की राजधानी क्या होती है, जल्दी से बता दीजिए। बांग्लादेश की राजधानी क्या होती है? तो बांग्लादेश की राजधानी होती है ढाका। यहाँ की राजधानी क्या है? ढाका। और मुद्रा अगर आपसे पूछ लिया जाए तो बांग्लादेश की मुद्रा होती है टका। इस तरीके से जितने भी छोटे सवाल आपको यहाँ पर पूछ लिए गए हैं उन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा चीन का नाम आया है तो आप इसको भी जरा देख लीजिए कि भारत और चीन के बीच की सीमा, चीन के बीच की सीमा कौन सी होती है? मैकमोहन होती है या रेडक्लिफ होती है? तो इसके बीच में क्या होती है? मैकमोहन रेखा होती है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे भारत पाकिस्तान के बीच में तो वहां पर रेडक्लिफ रेखा होती है। ये सारे पॉइंट्स आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण हैं, इन सभी पॉइंट्स को आप जरूर नोट कर लीजिएगा। चलिए आंसर आपको मिल गया होगा, भारत और किसके बीच में? म्यांमार के बीच में। किसके किसके बीच में है? भारत और म्यांमार के बीच में। एक सवाल और थोड़ा सा टफ है, आपके स्टैंडर्ड से थोड़ा सा हाई है, लेकिन जान लीजिए। सवाल आपसे क्या पूछ लिया जाता है? सवाल आपसे पूछा जाता है कि जो भारत और म्यांमार है इसके बीच में जो सीमा रेखा होती है उसको हम लोग किस नाम से जाना जानते हैं। तो यहां पर आपको बता दूं कि जो भारत और म्यांमार के बीच की सीमा रेखा है उसमें होता है अराकान योमा पर्वत श्रेणी। यहां पर कोई भी रेखा नहीं खींची गई है, किसी भी रेखा का निर्माण नहीं किया गया है, तो इसलिए आपका इसमें आंसर अगर आपसे कभी पूछ लिया जाए कि भारत और म्यांमार के बीच की सीमा रेखा कौन सी है तो राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या? अराकान योमा पर्वत श्रृंखला। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर चार आपके स्क्रीन पर है। सवाल आपसे पूछा गया है नासा का मुख्यालय कहां पर है? Where is the headquarter of NASA? तो नासा का जो मुख्यालय है वो कहां पर है आपको ये बताना है। तो नासा का मुख्यालय आप जानते हैं कि ये कहां पर है, तो नासा का मुख्यालय है वॉशिंगटन में। वॉशिंगटन में नासा का मुख्यालय है। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसके अलावा नासा कहाँ का है? तो नासा कहाँ का है? तो ये है अमेरिकी एजेंसी, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। इसके अलावा दूसरा सवाल पूछा जाता है भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी, भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी। इसका नाम क्या है? नाम मैं इसका बता रहा हूं, लेकिन आपको इसमें एक सवाल का आंसर देना है। इसका नाम क्या हो गया? इसरो। अब आप कमेंट हमको करिएगा कि नासा का पूरा नाम क्या होता है, नासा का पूरा नाम और इसरो का पूरा नाम क्या होता है। इन दोनों का फुल फॉर्म आप हमको कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि इससे संबंधित हम लोग सवाल कर चुके हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। सवाल आपको इसमें क्वेश्चन नंबर पांच है, जिसमें पूछा गया है कि एनजीटी का पूरा नाम क्या है? नेशनल जियोग्राफिक टीवी या नेशनल ग्रीन ट्रांसपोर्ट या नेशनल ग्रीन ट्रस्ट या नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, क्या इसका पूरा नाम होता है एनजीटी का? तो एनजीटी का आपको पूरा नाम बताना है। तो पूरा नाम आप इसको जरा बताइए कि एनजीटी का पूरा नाम क्या हो जाएगा। तो यहां पर आपको बता दूं कि जो एनजीटी है, यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, इसको बोला जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस यह काम किसके लिए करता है, या पहले ऐसे समझिए कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी स्थापना हुई है कब? तो स्थापना इसकी हुई है साल 2010 में इसकी स्थापना हुई। इसके अलावा इसका मुख्यालय पूछ लिया जाता है, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय आपको पता होगा। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। अब इसके बाद एक सवाल आता है कि आखिर जो एनजीटी है वो काम क्या करती है, एनजीटी का उद्देश्य क्या है, काम क्या है, तो यह किससे संबंधित है? एक सवाल और पूछा जाता है, तो यह संबंधित है पर्यावरण से, पर्यावरण से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? तो ये हो जाएगा पर्यावरण से संबंधित है। ये पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हैं। तो यहां से भी आपको टोटल तीन पॉइंट मिल गए। एनजीटी का पूरा नाम क्या है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल होता है। इसके अलावा आप देखेंगे तो इसकी स्थापना साल 2010 में, इसका उद्देश्य क्या होता है? पर्यावरण से संबंधित है। और इसका मुख्यालय कहां पर है? तो नई दिल्ली में है। एक सवाल और आपसे क्या पूछा जाता है, एक सवाल आपसे और पूछा जाता है कि जो एक शब्द आप सुनते हैं ग्रीन मफलर नाम दिया जाता है, ग्रीन मफलर, तो ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? ये केजरीवाल के मफलर की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं ग्रीन मफलर की संज्ञा किसको दी जाती है और यह हमारी सुरक्षा किससे करता है? तो ग्रीन मफलर जो होता है वो हमें साउंड पोल्यूशन से रोकता है। और इसको जब आप देखते हैं सड़कों पर, खास करके शहर के अंदर जब डिवाइडेशन, डिवाइडर जो होते हैं बीच में, तो वहां पर काफी चौड़े चौड़े डिवाइडर होते हैं और उसी में क्या लगाए जाते हैं, पेड़ पौधे लगा दिए जाते हैं। तो वो एक ग्रीन मफलर की तरह काम करते हैं साउंड पोल्यूशन को एब्जॉर्ब करने के लिए। इसके अलावा आप देखते हैं जहां पर भी आप ओवरब्रिज देखते हैं उसके किनारे किनारे पर भी आपको वहां पर प्लास्टिक के आप फाइबर के रूप में उसको देखते हैं कि फाइबर के वहां पर दीवारों जैसा संरचना बना दी जाती है। और वो किस वजह से होता है, तो वो सबसे बड़ा इसका वजह होता है कि आसपास के क्षेत्रों में जो नीचे वाले हैं या अगल-बगल की जो बिल्डिंग्स हैं वहां पर साउंड पोल्यूशन कम मिले, यानी कि ध्वनि को वो कम करने के लिए उसको लगाया जाता है। तो यहाँ पर सड़कों, खास करके ये ओवरब्रिज पर ही आपको देखने को मिलता है। एक चीज आपने ये भी समझ लिया। और ये ऐसे जो संरचनाएं आपको देखने को मिलती हैं खास करके उन ओवरब्रिज पर लगाए जाते हैं जो शहर के अंदर मौजूद होते हैं। अगर ऐसा कोई ब्रिज शहर के बाहर मौजूद होता है तो वहां पर ऐसे संरचनाएं आपको नहीं देखने को मिलती होंगी। चलिए, इतनी बातें आपने समझ लिया। अगले सवाल की तरफ बढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्वतंत्रता की प्रतिमा यानी कि स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी कहां स्थित है? पेरिस में है, वॉशिंगटन में है, जिनेवा में है या फिर न्यूयॉर्क में है? तो यहां पर आपको बताना है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो है वो कहां पर मौजूद है। आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, आप इसमें राइट आंसर बताइए कि कहां पर यह मौजूद है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी। तो यहां पर आप देखिए तो जो भी आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं इसमें जब आप राइट आंसर लगाएंगे तो आपको आंसर क्या मिल जाएगा, आपको आंसर यहां पर मिल जाएगा कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है वो कहां पर मौजूद है, तो ये है न्यूयॉर्क शहर में। और न्यूयॉर्क शहर कहाँ का है, तो ये है अमेरिका का। तो अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में है स्टैचू ऑफ लिबर्टी। यहां पर आपने ये भी देखा था, इससे संबंधित हम लोग सवाल एक बार कर चुके हैं और यहां पर आपने देखा था कि इसको दिया किसने था, statue of liberty. Statue of liberty जो है इसको दिया था स्टैचू ऑफ लिबर्टी अमेरिका को फ्रांस ने दिया था, फ्रांस ने दिया था। एक सवाल और पूछा जा सकता है कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो है वह किससे बना है? ये किससे बना है? तांबे से बना है, तांबे से बना है। और दिया किसने था? तो अमेरिका को फ्रांस ने दिया था स्टैचू ऑफ लिबर्टी। और ये कहां पर स्थापित की गई है? तो वो है न्यूयॉर्क शहर। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर सेवन। यहां पर आपको पूछा गया है बड़े पैमाने पर केसर का उत्पादन कहां पर किया जाता है? Where is saffron produced on a large scale? Himachal Pradesh, Jammu Kashmir, Gujarat या फिर केरल। तो अब ये वर्तमान में अगर यही ऑप्शन आपको दिया जाए तो वहां पर आंसर आपका क्या होगा कि वहां पर लद्दाख और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश आपको ऑप्शन दिया जाएगा। अगर दोनों एक साथ दिया है तो आप दोनों को प्रेफर करेंगे, और अगर लद्दाख नहीं दिया है, केवल जम्मू कश्मीर दिया है, तो जम्मू कश्मीर आपका राइट आंसर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश। तो इस तरीके से सैफ्रॉन यानी कि केसर का उत्पादन सबसे ज्यादा यहीं पर होता है। और यहाँ पर आप देखते हैं चूंकि यहाँ का जो जलवायु, जलवायु तो नहीं कहेंगे, यहाँ का जो मौसम होता है वो कैसा होता है, हमेशा कम तापमान वाला होता है। और सैफ्रॉन के लिए यह काफी महत्वपूर्ण जो कंडीशन होती है, क्लाइमेटिक कंडीशन होती है, वो उसके लिए बेहतर होती है। तो इसलिए सैफ्रॉन का सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ पर होगा? तो जम्मू और कश्मीर में होता है। इसके अलावा आप जानते हैं केरल में खास करके मसालों का उत्पादन होता है। ये मतलब कि बहुत मोटे लेवल पे अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो इसके अलावा मसालों के लिए पूरा का पूरा दक्षिण भारत जिम्मेदार होता है। गुजरात में आप जानते हैं कि यहाँ पर कपास की खेती होती है। हिमाचल प्रदेश में आप जानते हैं कि यहाँ पर सेब की खेती होती है। तो इस तरीके से कौन सी फसलें, कौन से मसाले कहाँ पर ज़्यादा उत्पादित होते हैं, ऐसे भी प्रश्न आपकी परीक्षाओं के लिए पूछ लिए जाते हैं। हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर है। सवाल आपसे पूछा गया है कि दिल्ली में जंतर मंतर का ऐतिहासिक दृष्टि से क्या महत्व है। जंतर मंतर आप जानते हैं कि इसकी लोकेशन कहां पर है, ये कहां पर मौजूद है, ये नई दिल्ली में मौजूद है। और इसके अलावा जंतर मंतर का ज़्यादा जो प्रचलन आया था या ज़्यादा इसका समाचारों में आपको ज्यादा देखने को मिला था, तो उसमें आप जानते हैं कि जंतर मंतर का ज्यादा जो आपको देखने को मिला था वो था जब साल 2013 में अगर आपको याद हो अन्ना हजारे ने जब आमरण अनशन किया था, तो उस दौरान लोकपाल और लोकायुक्त विधेयक को लेकर के, तब उस दौरान इसका जिक्र थोड़ा सा ज्यादा आपको देखने को मिला था। तो बड़े पैमाने ये तो हो गया आपका। इसके अलावा आप देखेंगे तो इसका जो जंतर मंतर है <clears throat> ये कहां पर है? तो ये खगोलीय वेधशाला के लिए प्रसिद्ध है। खगोलीय वेधशाला के लिए यह प्रसिद्ध है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो अगले सवाल की तरफ आप बढ़ते हैं तो राइट आंसर आपका इसमें क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी। अगले सवाल में देखिए तो सवाल नंबर नाइन आपके सामने है, मंगल ग्रह को किस रूप में भी जाना जाता है? सुबह का तारा, लाल ग्रह कहते हैं, शाम का तारा कहते हैं, या इसको नीला तारा कहते हैं? बहुत आसान सा सवाल है, मंगल ग्रह को हम लोग किस नाम से जानते हैं? बहुत आसान सवाल है, इसका आंसर आप में से हर कोई दे सकता है कि मंगल ग्रह को हम लोग रेड प्लेनेट के नाम से जानते हैं, या इसी को हम लोग लाल ग्रह की संज्ञा भी देते हैं। तो इसके अलावा आपने देखा है कि जो लाल ग्रह के बारे में है, लाल ग्रह के बारे में आप जानते हैं मंगल ग्रह को किस नाम से जानते हैं? तो मंगल ग्रह को हम लोग लाल ग्रह के नाम से भी जानते हैं। ये भी सवाल आपकी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण होता है। तो जितने प्लैनेट्स हैं उन सभी प्लैनेट्स के बारे में अगर आप उनके निक नेम भी याद रख लेते हैं तो यहां से भी आपको प्रश्न काफी अच्छे पूछ लिए जाते हैं। अब इसका वजह क्या होता है? जो हमारा मंगल ग्रह है इसके लाल होने का वजह क्या है? तो यहां पर आयरन ऑक्साइड की अधिकता पाई जाती है। आयरन ऑक्साइड की, आयरन ऑक्साइड की अधिकता पाई जाती है। किसकी अधिकता है? यहां पर आयरन ऑक्साइड की अधिकता होती है और इसी वजह से क्या होता है कि मंगल ग्रह लाल ग्रह के रूप में दिखाई देता है। तो बड़ा अच्छा सवाल आपके लिए है, आपको निक नेम के रूप में भी पूछा जा सकता है कि लाल ग्रह किसको कहा जाता है। तो लाल ग्रह आप जानते रहिएगा कि मंगल ग्रह को कहा जाता है। और वजह इसकी क्या होती है? वजह इसकी होती है इसका लाल होना आयरन ऑक्साइड की वजह से ये होता है। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहां पर आपको एक अच्छा सवाल आपको मिल जाता है। इसके यहाँ पृथ्वी, जैसे पृथ्वी पर हमारे दो ध्रुव होते हैं, ये तो आपको पता ही होगा कि इस तरह से हमारी पृथ्वी पर दो ध्रुव होते हैं और इन दोनों ध्रुवों में आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या होता है, नॉर्थ पोल और ये होता है साउथ पोल, और ठीक इसके बीचों बीच से एक लाइन गुजरती है जिसको हम लोग जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहते हैं, और यहाँ से एक लाइन गुजरती है जिसको हम लोग जीरो डिग्री अक्षांश रेखा कहते हैं। इसको हम लोग इक्वेटर भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, इस लाइन को, तो इसको जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहते हैं। ये बात आप समझ रहे हैं, ये जीरो डिग्री देशांतर, ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो यहाँ पर एक ध्रुव होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं दक्षिणी ध्रुव, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको उत्तरी ध्रुव कहते हैं। That means जैसे हमारे पृथ्वी के पास दो ध्रुव हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक उसी तरीके से वो ठीक उसी तरीके से मंगल ग्रह के पास भी दो पोल होते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल। इसके अलावा आपको एक पॉइंट और बता दें कि इसके दो उपग्रह होते हैं, फेबोस और डेमोस, या इसी को कहा जाता है फोबोस और डेमोस। इसके दो उपग्रह हैं। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, और ग्रह और उपग्रह आप जानते हैं कि अगर कोई सेलेस्टियल बॉडी है, मींस अगर कोई खगोलीय पिंड है और वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है, तो उसके चारों ओर अगर चक्कर लगा रहा है सूर्य के चारों ओर, तो वहां पर क्या होता है कि वहां पर उसको हम लोग ग्रह कहते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी सेलेस्टियल बॉडी है जो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाती है, तो उसको हम लोग सैटेलाइट या उपग्रह कहते हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, और सवाल नंबर दस आपके स्क्रीन पर है, और सवाल यहां पर आपसे पूछा गया है कि हार्नबिल त्योहार कहां मनाया जाता है। हार्नबिल त्योहार कहां मनाया जाता है ये आपसे पूछा गया है। तो अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा, नागालैंड या फिर पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। तो आप जरा इसका आंसर बताइए। तो आंसर इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो हॉर्नबिल त्योहार होता है वो कहां पर मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है कहां पर, इसको हम लोग मनाते हैं नागालैंड में। अब यहां पर आप देखिए कि ये सारे प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। इन सभी प्रश्नों से आपको सवाल पूछ लिए जाते हैं और इन सभी प्रश्नों को कोशिश आप करिए कि इसको बार-बार आप याद रखे रहिए। यहाँ से चूंकि सवाल आपसे पूछे ही जाएंगे और जितने भी सवाल आपसे पूछे जाएं उन सभी सवालों का आप बेहतर तरीके से जवाब दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि जो कोहिमा यहाँ की राजधानी है, नागालैंड की राजधानी क्या है। एक सवाल आपको और मिल गया कि नागालैंड की राजधानी, नागालैंड की राजधानी क्या होती है? तो नागालैंड की राजधानी है क्या? कोहिमा यहाँ की राजधानी होती है। और कोहिमा, अगर आपसे ये भी सवाल पूछा जाए तो एक सवाल का आंसर आप ये भी दे सकते हैं कि नागालैंड की राजधानी क्या होती है, तो वो है कोहिमा। और यहीं पर इसमें जो एक प्रकार का नृत्य होता है, एक प्रकार की इनकी सांस्कृतिक पहचान होती है हार्नबिल महोत्सव में, तो यहां से आपको ये प्रश्न पूछा जा सकता है। दो प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे और दो प्रश्न आपके लिए जो महत्वपूर्ण होंगे, पहला सवाल ये होगा कि हार्नबिल महोत्सव कहां पर मनाया जाता है। आंसर आप लगा लेंगे बिना सोचे विचारे नागालैंड को। और इसके बाद आप आंसर लगाएंगे कि यहाँ की राजधानी पूछ लिया जाएगा, चूंकि ये वर्तमान में चर्चा में रहा है तो इसलिए इसकी राजधानी पूछा जाना आपके लिए ज़्यादा इजी हो सकता है। तो राजधानी यहाँ की कोहिमा होती है। और किस प्रकार का यह त्यौहार है, तो आंसर आप लगा लेंगे कि यह एक प्रकार का सांस्कृतिक त्यौहार होता है जहां पर लोग नृत्य करते हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। और जो हमारा अगला सवाल है वो आपके स्क्रीन पर दिया गया है। सवाल नंबर है आपके पास ग्यारह और दिया गया है रक्ताल्पता स्थिति किसकी वजह से होती है, यानी कि जो रक्ताल्पता होती है इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एनीमिया के तौर पर आप इसको देखते हैं। जब रक्त की जब रक्त की कमी होती है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एनीमिया के नाम से जानते हैं। अब यहां पर आपसे सवाल ये है कि जो रक्ताल्पता होती है वो किस प्रकार से इसको बताया जाता है। तो रक्ताल्पता आप जानते हैं कि जब आरबीसी की कमी होती है, और आरबीसी का पूरा नाम क्या होता है, तो रेड ब्लड कॉर्पसल्स इसका नाम होता है, या हिंदी में इसी को लाल रक्त कणिकाएं बोला जाता है। जब लाल रक्त कणिकाओं की कमी होती है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं कि रक्ताल्पता हो गई है, यानी कि खून की कमी हो गई है। तो रक्ताल्पता में क्या होता है, आरबीसी की कमी होती है। और आरबीसी का पूरा नाम भी आपसे पूछा जाता है, तो इसको बोलते हैं रेड ब्लड कॉर्पसल्स, इसका पूरा नाम होता है। इसी तरीके से एक होता है डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी, और इसका नाम क्या होता है, व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स, यानी कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, लाल रक्त कणिकाएं। इसको क्या बोलते हैं, लाल रक्त कणिकाएं। और यही क्या दिखाता है, रक्ताल्पता को, यही रक्ताल्पता को दिखाता है। तो यहां से आपको ना देखिए, यहां से दो तीन सवाल आपको मिल जाएंगे, जैसे डिफिशियंसी ऑफ डब्ल्यूबीसी ये नहीं होता है, डिफिशियंसी ऑफ आरबीसी होता है किसमें, जब रक्ताल्पता होती है तो। तो अगला सवाल हम लोग देख लेते हैं और सवाल नंबर आपके सामने है ग्यारह और यहां पर आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर बारह में कि संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, बाईस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को, बाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आप जानते भी होंगे और इस पर हम लोग डिस्कशन भी कर चुके हैं कि जो राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया था वो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था राष्ट्रीय ध्वज को। एक सवाल तो आपको ये पूछ लिया जाता है। इसके अलावा एक सवाल आपसे और क्या पूछा जा सकता है कि जो राष्ट्रीय ध्वज समिति थी, या इसी को कहते हैं झंडा समिति, झंडा समिति, आपको ये पता होगा कि संविधान में काम करने के लिए संविधान सभा ने अलग-अलग समितियों को बनाया था और उन सभी समितियों में एक सबसे महत्वपूर्ण समिति थी मूल अधिकार समिति, और उसके अलावा आप देखेंगे संघ शक्ति समिति थी, संचालन समिति थी। तो उसी तरीके का एक काम था जो झंडा समिति थी, उसका काम था झंडा को कंफर्म करना। तो यहाँ पर जो झंडा समिति थी उसकी अध्यक्षता किसने किया था? इसकी अध्यक्षता किसने किया था? इसकी अध्यक्षता उसी ने किया था जो भारत के पहले राष्ट्रपति बने थे। तो भारत के पहले राष्ट्रपति कौन बने थे? तो भारत के पहले राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो भारत के पहले राष्ट्रपति भी बने और झंडा समिति के अध्यक्ष भी बने। तो कुछ किताबों में आपको ये भी देखने को मिल जाता है कि झंडा समिति के अध्यक्ष जेबी कृपलानी को दिया रहता है, तो इसको आप गलत मानेंगे अगर कहीं पर भी झंडा समिति का अध्यक्ष जेबी कृपलानी को दिया है, ये आपका पूरे तरीके से गलत दिया है, इसको आप सही कर लीजिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो राइट आंसर आपको मिल गया ऑप्शन नंबर ए बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और सवाल आपसे है क्वेश्चन नंबर तेरह। तो क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे क्या पूछा गया है? सवाल है इसरो के पहले अध्यक्ष कौन थे? अभी आपसे हमने पूछा था कि इसरो, हमने आपसे पूछा था इसरो का पूरा नाम, तो इसरो का पूरा नाम आप हमको बता दीजिएगा। इसमें एक सवाल आपसे को और बताना था, उस टाइम पर मिस हो गया था, तो इसमें आप एक पॉइंट और लिख लेंगे कि इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बेंगलुरु में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो बेंगलुरु में है इसका हेडक्वार्टर इसरो का। तो यहाँ पर आपको बताना है कि इसरो के पहले अध्यक्ष का नाम क्या था, तो विक्रम साराभाई इसके पहले अध्यक्ष का नाम था। तो राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगले सवाल की तरफ बढ़ें तो क्वेश्चन नंबर चौदह आपके स्क्रीन पर है। सवाल पूछा गया है नेफ्रोलॉजी के साथ जुड़ा हुआ है जिगर, गुर्दा, फेफड़ा या फिर ग्रहणी। तो यहां पर आपको राइट आंसर बताना है कि नेफ्रोलॉजी लीवर से जुड़ा है, किडनी से जुड़ा है, लंग से जुड़ा है या फिर ड्यूडोनम से जुड़ा है। तो राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 14 में आपका सही जवाब क्या होना चाहिए, तो क्वेश्चन नंबर 14 में है कि यह किससे जुड़ा हुआ है, तो यह किडनी से जुड़ा हुआ है नेफ्रोलॉजी। नेफ्रोलॉजी किससे जुड़ा है, तो यह किडनी से जुड़ा है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका इसमें, ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आप कुछ पॉइंट्स आप और ध्यान में रख सकते हैं। कभी-कभी आपसे सवाल पूछ लिया जाता है विटामिन सी का सबसे बेहतर सोर्स क्या होता है, तो विटामिन सी का सबसे बेहतर सोर्स होता है आपका आंवला। इसके अलावा जितने भी खट्टे, अ, फ्रूट्स होते हैं उन सभी में क्या होता है, विटामिन सी होता है। और आपको ये भी पता है कि जब भी हम दूध में कोई खट्टी चीज मिलाते हैं तो वो फट जाता है और दूध, दही या फिर पनीर बनने की प्रक्रिया वहां से शुरू हो जाती है। तो अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए कि दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है, तो वही आंसर होगा आपका जिसको डालने से वो फट जाता है, यानी कि विटामिन सी जो होता है वो दूध में नहीं मौजूद होता है। इसके अलावा बेटा कई सारे विटामिन्स और इसके अलावा जितने भी वहां पर मिनरल्स होते हैं वो सभी वहां दूध में सभी आवश्यक पोषक तत्व पाए जाते हैं सिवाय विटामिन सी के। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ने, सवाल आपको है 15, भारतीय खिलाड़ी गगन नारंग किस खेल से संबंधित हैं? तो आपको ये पता होगा, आसान सा सवाल है, एयर राइफल शूटिंग से इनका संबंध है। तो राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका सही हो जाएगा। भारतीय खिलाड़ी गगन नारंग किससे संबंधित हैं? तो एयर राइफल शूटिंग से। नाम ही इनका क्या है, गगन नारंग है। और जब भी आप कोई शूटिंग करते हैं तो सामने जब आप निशाना लगाते हैं तो कहीं न कहीं आपको गगन यानी कि आकाश दिखता है। तो इससे थोड़ा सा आप रिलेट करके इसको याद रख सकते हैं कि गगन नारंग का संबंध किससे है, तो गगन नारंग का संबंध किससे होगा, तो वो हो जाएगा एयर राइफल शूटिंग से। अगर आपको याद हो तो अभिनव बिंद्रा का नाम आपने सुना होगा, अभिनव बिंद्रा का नाम, तो इनका भी संबंध किससे था? तो एयर राइफल शूटिंग से ही इनका भी संबंध था और ओलंपिक में इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता था। क्वेश्चन नंबर 16 में है, लुई पाश्चर को किस खोज के लिए जाना जाता है? तो लुई पाश्चर को किस खोज के लिए जाना जाता है, किसके लिए, किसकी खोज इन्होंने किया था? पोलियो के टीके की, छोटी चीचक या चिकन पॉक्स के टीके के लिए, या फिर स्मॉल पॉक्स के लिए, या फिर रेबीज के लिए। तो आप जानते हैं कि लुई पाश्चर को किसके लिए जाना जाता है? तो लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके की खोज किया था। और रेबीज किससे होता है, किस वजह से होता है? तो रेबीज जो होता है वो कुत्तों के काटने से होता है रेबीज। और इसकी खोज किसने किया था? तो लुई पाश्चर ने किया था। इसको आप ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 17 आपके लिए, और सवाल यहां पर है बायोगैस का प्रमुख हिस्सा कौन होता है? हाइड्रोजन होता है, मीथेन होता है, नाइट्रोजन होता है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो ये सवाल आपको रिपीट हो रहा है, तो यहां पर आप देखिए तो इसमें क्या होता है, मीथेन इसका सबसे महत्वपूर्ण सोर्स होता है बायोगैस का, और ये मुख्य रूप से हमें दो जगहों से प्राप्त होता है। एक तो हमें ये गोबर से प्राप्त हो जाता है, या यूं कह ले कि गोबर गैस में इसकी प्रचुरता होती है, और दूसरा जो धान होता है, धान के खेत से, धान के खेत से भी हमको मीथेन प्राप्त होती है। ये दो पॉइंट भी आप ध्यान में रख सकते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 18 आपके लिए, और सवाल क्या पूछा गया है कि ब्रिटिश सरकार भारत को कब स्वतंत्रता देने के लिए सहमत हो गई थी? 1946 में, 47 में, 44 में या फिर 1945 में। तो यहां पर आपको पता है कि भारत सरकार को, ब्रिटिश सरकार जो है वो भारत को स्वतंत्रता देने के लिए कब राजी हुई थी? तो वो साल था 1946, 1946 में ये स्वतंत्र हो, 1946 में ये राजी हो गए थे। और इसके अलावा आप देखेंगे तो 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन आया था। इसके इस पॉइंट को भी आप ध्यान में रख सकते हैं। इसके अलावा आप जानते हैं कि लॉर्ड माउंटबेटन भारत और पाकिस्तान को अलग करने में भी इसका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। हालांकि आपको जो ध्यान में रखना है वो क्या था, ब्रिटिश सरकार को कब स्वतंत्रता, ब्रिटिश सरकार भारत को कब स्वतंत्रता देने के लिए राजी हुई, तो 1946 में। और तभी तो जाकर के ये 15 अगस्त को क्या हुआ गया, 15 अगस्त 1947 को भारत स्वतंत्र हो गया था।
चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ें। सवाल नंबर 19 आपके लिए है। सवाल पूछा गया है कि दिल्ली स्थित जंतर मंतर का निर्माण किस महाराजा द्वारा किया गया था? जयपुर के जयसिंह प्रथम ने, राम सिंह प्रथम, जयपुर के जयसिंह द्वितीय या फिर बिशन सिंह। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इसका जो दिल्ली का जंतर मंतर है इसका निर्माण किसने कराया था? तो जयपुर के राजा जयसिंह द्वितीय ने इसका निर्माण कराया था। जयसिंह, जयपुर के जयसिंह द्वितीय ने करवाया था। ध्यान रखिएगा कि जयपुर जयसिंह प्रथम भी दिया है, लेकिन राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? जयपुर के राजा जयसिंह द्वितीय ने इसका निर्माण करवाया था और यह एक खगोलीय वेधशाला के लिए प्रसिद्ध थी, जिसको अभी आपने लास्ट सवाल में देखा था। ये क्या था? खगोलीय वेधशाला के लिए प्रसिद्ध थी। पहला ऑप्शन आपको ध्यान रखिएगा, पहला ऑप्शन आपको भूख हड़ताल दिया रहेगा कि जंतर मंतर किसके लिए प्रसिद्ध है, तो आप भूख हड़ताल पहला ऑप्शन आपको दिया रहेगा, लेकिन आप वह वहां पर आंसर नहीं लगाएंगे। तो इसलिए आपको डी वाले ऑप्शन में ज्यादा पॉसिबल रहता है कि खगोलीय वेधशाला वाला ऑप्शन जो है वो आपको ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए अगर वो ललचाएं आपको तब भी आपको अपने पर टिके रहना है। अगला सवाल देखिए और आखिरी सवाल है आज का, लोसुंग त्योहार कहाँ का लोकप्रिय त्योहार है? तो लोसुंग त्योहार कहाँ का है? ये सिक्किम का एक महत्वपूर्ण त्योहार है। तो राइट आंसर इसमें आप क्या लगा लेंगे? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिक्किम आपका राइट आंसर हो जाएगा। लोसुंग कहाँ का त्योहार है? तो वो है सिक्किम का। तो इस तरीके से आपने देख लिया कि कुल 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम लोगों ने चर्चा किया। सवाल का नाम होता है 20, लेकिन इससे ज्यादा आप सवालों में फैक्ट देखते हैं, कुछ कंसेप्ट आपको मिलता है और कुछ आप जब बार-बार चीजों को सुनते हैं तो वो आपके माइंड में हिट करता है और वो आपको याद होता है। तो यही सब विधाएं हैं जिसको लेकर हम आपके साथ रोज 3 बजे जुड़ते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए ताकि और लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। और अगर आपको वास्तव में लाभ मिल रहा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप पहली बार चैनल के साथ जुड़े हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन इसका प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर एक नोटिफिकेशन जल्दी से और सबसे पहले आपको मिलती रहे। शुक्रिया।